द्वादशमी कक्षायां पठितारः ये छात्राः सन्ति तेषां कृते अस्माकं यूट्यूब् चेनल् Lakhan Mali इत्यस्य उपरि स्वागतम्। अद्य वयं वासवदत्ताः सुबन्धुकथा इत्यस्मिन् विषये अद्य वयं पठामः। आज हम जानेंगे बच्चों वासवदत्ता जो हमारा एक गद्य कथा है उसके बारे में हम आज आपको पूरी डिटेल बताने वाले हैं। कंप्लीट पूरी आपको इसमें पूरी कहानी को हम बहुत ही अच्छे रोचक प्रकार से बताएंगे। यहाँ पर आपको पता है कि इसमें से जो छोटे-छोटे प्रश्न आते हैं वो कैसे आते हैं कि सुबंधु की कथा का नाम क्या है, वासवदत्ता के रचयिता कौन है, इसका नायक कौन है, नायिका कौन है, ठीक है, कंदर्प केतु कौन था, तमालिका कौन है, मकरंद कौन था। ऐसे इसमें से प्रश्न आपके बन सकते हैं। जैसे ही आप पूरी कहानी को सुन लोगे, कथा को पूरा सुन लोगे तो गारंटी से आप सारे प्रश्न आराम से कर लोगे, कहीं दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। बहुत कम आपका मैटर बचा हुआ है, बस आपका केवल एक वीडियो और रहेगा, इसके बाद में शिवराज विजयम का, इसके बाद में संपूर्ण मैटर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं, इसमें आपको पूरी कथा हम बताएंगे। तो सबसे पहले तो हम इसमें समझते हैं वासवदत्ता, ठीक है। वासवदत्ता जो है ये आपके सुबंधु की गद्य कथा है। सुबंधु का जो समय है वो 600 से लेकर 700 ईसा पूर्व के मध्य माना जाता है। नायक इसके कंदर्प केतु को माना जाता है और नायिका वासवदत्ता को माना जाता है। अब प्रारंभ होती है इसकी मुख्य कहानी। कहानी को समझते हैं, कथा को समझते हैं। चलिए दोस्तों, राजा चिंतामणि का बेटा राजकुमार कंदर्प केतु निद्रा देवी की गोद में विराजमान था। उसने सपने में किसी सुंदरी कन्या को देखा। जैसे ही उसने सपना देखा तो सपने में उसे एक सुंदरी कन्या दिखाई दी। वह उस कन्या को पाने के लिए विकल हो उठता है, परेशान हो जाता है और सोचता है कि चाहे कुछ भी हो, मुझे इस सपने में दिखी हुई सौंदर्य वाली कन्या को प्राप्त करना है। फलतः वह उसकी खोज में अपने मित्र मकरंद के साथ में निकल पड़ता है। रात्रि हो जाने पर वह एक वृक्ष के नीचे शरण लेता है। रात्रि हो जाती है, एक पेड़ उसको मिलता है, पेड़ के नीचे सो जाता है। पेड़ पर बैठी सारिका से उसे ज्ञात होता है कि पाटलिपुत्र की दुलारी राजकुमारी ने सपने में कंदर्प केतु को देखा है, जिसका अन्वेषण करने के लिए उसकी सारिका तमालिका निकली है। आगे चल कर के शुक दंपति की सहायता से नायक और नायिका का सुखद मिलन होता है। दोनों के हृदय सागर में परस्पर अनुराग की उत्ताल तरंगें हिलोरें ले रही थी। वासवदत्ता का पिता श्रृंगार शेखर, अब यहाँ पर याद रखना है, वासवदत्ता का पिता श्रृंगार शेखर उसका विवाह किसी विद्याधर से करने के पक्षधर थे।
फलतः दोनों प्रेम के पुजारी राजकुमार और राजकुमारी जादू के एक अश्व पर सवार होकर के विंध्यावटी में भाग करके चले जाते हैं। एक दिन कंदर्प केतु सो रहा था तथा वासवदत्ता बाहर जंगल में भ्रमण करने के लिए निकलती है। वहां उसको प्राप्त करने के लिए किरातों को दो दलों में संघर्ष होता है। वहां उसको प्राप्त करने के लिए किरातों के दो दलों में संघर्ष हो जाता है, आपस में लड़ाई हो जाती है, मतभेद हो जाता है। वासवदत्ता अवसर पाकर के धीरे से एक ऋषि के आश्रम में चली जाती है। ऋषि क्रोधित हो जाते हैं, ऋषि को गुस्सा आ जाता है। ऋषि के श्राप से वह वहां पर शिला बन जाती है, क्योंकि ऋषि ने श्राप दे दिया, क्योंकि ऋषि के आश्रम में बिना अनुमति के प्रवेश कर गई। ऋषि को गुस्सा आ जाता है, वह क्रोधित होकर के उसको श्राप दे देते हैं। इस कारण से वह ऋषि के श्राप से वहां पर शिला बन जाती है, यानी पत्थर की मूर्ति बन जाती है। जागने पर जब कंदर्प केतु वासवदत्ता के लिए विकल हो जाता है, परेशान हो जाता है, इधर उधर उसको ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन कहीं भी प्राप्त नहीं करता है, तो वह उसे न पाने पर आत्महत्या करने के लिए तत्पर हो जाता है। आकाशवाणी होती है, आकाशवाणी से उसे ज्ञात होता है कि ऐसा नहीं करें, और ऐसा करने से आकाशवाणी के थ्रू वह रुक जाता है। अंत में वह जंगल में वासवदत्ता का पता लगा लेता है। राजकुमार के छूते ही शिला राजकुमारी जो है वो वासवदत्ता बन जाती है और पुनः वो अपने असली रूप में आ जाती है। बाद में मकरंद, जो कि कंदर्प केतु का दोस्त है, वह भी आकर के इनसे मिलता है। अंत में सभी वापस अपनी राजधानी आ जाते हैं और अपना जीवन सुख के साथ में जीते हैं। तो ये थी दोस्तों वासवदत्ता की कहानी, एक कथा बहुत ही सुंदर से कम शब्दों में हमने आपको यहाँ पर बताया। तो केवल इसमें हमने कथा को बताया है कि इसकी जो कथा है वो क्या है। हालांकि इसमें और कोई विशेष बात है नहीं, केवल कथा के बारे में आपको समझना है। तो आपको याद रखना है कि नायक कौन है। एक तो नायक आपको याद रखना है इसमें, तो नायक कौन है बताइए। तो इसमें नायक ध्यान रखना है आपको कंदर्प केतु। और नायिका यदि आपसे पूछा जाए कि भाई नायिका कौन है, तो नायिका में आपको कौन ध्यान रखना है बताइए। हाँ, तो नायिका के अंदर आपको ध्यान रखना है इसमें कौन, वासवदत्ता। एक इसमें आपको ध्यान रखना है सुबंधु। तो सुबंधु का जो समय है वो कितना माना जाता है, तो सुबंधु का समय माना जाता है आपका 600 से लेकर के और हम्म, 600 से 700 के बीच में सुबंधु का समय माना जाता है।
अब ये का यही इसमें कहानी जो है संस्कृत के अंदर भी लिखी हुई है, आप संस्कृत के अंदर भी समझ सकते हैं। हालांकि यही बात है जो हमने अभी बताई है। तो आप पुस्तक के अंदर भी देख सकते हैं बच्चों, देखिए पुस्तक के अंदर संस्कृत में लिखा हुआ है, ज़्यादा कोई ख़ास बात है नहीं। हालांकि हमने पूरी इसमें जो भी विशेष बातें थी कहानी के रूप में हमने हिंदी में आपको सरल से समझा दिया है। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर सिंपल सा सीधा सा, वासवदत्ता नामक है एकः एव ग्रंथः सुबंधुः कृतत्वेन प्राप्यते है। यानी वासवदत्ता नाम का एक ग्रंथ ही यहाँ सुबंधु की कृति के रूप में प्राप्त होता है। यानी सुबंधु की सिर्फ एक ही कृति प्राप्त होती है, सुबंधु की जो एक कृति का नाम है वासवदत्ता है। अयमेव ग्रंथः सुबंधेः प्रसिद्धेः आधारः अस्ति। यही ग्रंथ सुबंधी की सुबंधु यही ग्रंथ सुबंधु की प्रसिद्धि का आधार माना जाता है। अस्य सुबंधोः समयः क, इस सुबंधु का समय क्या है इति अत्र विचार्यते, इसके विषय में यहाँ पर विचार किया जाता है। यानी यहाँ सुबंधु के समय के बारे में आगे विचार कर रहे हैं। कहते हैं कि अयम सुबंधु स्वग्रंथे विक्रमादित्यम स्मरति, यानी कि यह जो सुबंधु है अपने ग्रंथ के अंदर विक्रमादित्य का विचार करता है, विक्रमादित्य के विषय में यहाँ पर स्मरण करता है। यहाँ पर देखिए उन्होंने स्वयं ने लिखा है विक्रमादित्य के विषय में क्या लिख रहे हैं, सारस्वता विहिता न नवकः विलसन्ति चरन्ति नो कमंकः सरसीव कीर्तिशेषं गतवती भुवि विक्रमादित्ये। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर इस श्लोक के माध्यम से विक्रमादित्य का स्मरण करता है। आगे लिखते हैं, परंतु सह कतमो विक्रमादित्याः अस्मिन् प्रसंगे बहवः आलोचकाः। देखो, अयं तु सह कतमो विक्रमादित्यः अस्मिन् प्रसंगे बहवः आलोचकाः मिहिरकुलनामकस्य हूणराज्यस्य पराजिताः बालादित्यसखा यशोधर्मा एवायं विक्रमादित्यः इति निर्णयन्ति। कहने का मतलब है कि परंतु वह कौन से नंबर का विक्रमादित्य है, कौन सा विक्रमादित्य है, इस प्रसंग में बहुत सारे आलोचक मिहिरकुल नाम के हूण राजा से पराजित बालादित्य सखा यशोधर्मा एवं ही यह विक्रमादित्य है ऐसा इति निर्णयन्ति, इस प्रकार निर्णय करते हैं कि ये यशोधर्मा ही, ही विक्रमादित्य है, इस प्रकार से वो बताते हैं। ठीक है, इस प्रकार ये यहाँ पर बता रहे हैं। अब देखो आगे, आगे लिखा हुआ है यशोधर्मणः समयश्च षष्ठ शतकस्य मध्यभागा इति निर्णयन्ति। और जो यशोधर्म है उसका जो समय है, यशोधर्म समय जो है वो षष्ठ शताब्दी के बीच में यानी मध्य भाग में निर्णय उसका लिया किया जाता है, यानी कि उसको बताया जाता है। ठीक है, निर्णयंती का मतलब होता है यहाँ इस बीच में उनको निर्णयित करते हैं।
एतेन सुबन्धुः समयः षष्ठशत शतकस्य मध्यभागा इति निर्णयन्ति। तो वो कहते हैं कि जब जो सुबंधु है उसका समय भी षष्ठ शताब्दी के मध्य में ही निर्णित की जाता है, यानी उनको भी माना जाता है। एतेन सुबंधोः समयः षष्ठ शतकस्य पूर्वभागा इति तो वक्तुं शक्यते। तो षट छः शताब्दी के पूर्व बोला जा सकता है, कहा जा सकता है, बताया जा सकता है। ये यहाँ पर इसका मतलब हो जाता है। हालांकि इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, इस पाठ को आप पढ़ोगे तो इसमें कोई ज़्यादा ऐसी महत्वपूर्ण वाली बात मिलेगी नहीं, फिर भी आप थोड़ा सा देख लीजिए। अब दूसरा एक तर्क आप देखेंगे यहाँ पर, बाणभट्टः सुबंधोः कथां धिया निबद्धेयं मति द्वयी कथा इत्येवं स्मरति ही बाणः सप्तम सप्तम शतकोत्पन्नः इति ततः पूर्ववर्तित्वेन सुबन्धोः षष्ठशतपूर्वभाग भवत्वं युज्यते एव। मतलब बाणभट्ट जो है वो सुबंधु कथा, सुबंधु की कथा को धिया बुद्धि में निबद्धेयम मतिद्वयी, यानी बुद्धि में निबद्ध करके मतिद्वयी कथा, यानी दो मति वाली कथा इत्ययं स्मरति, इसी कथा को वो स्मरण करता है। बाण सप्तशतक उत्पन्न, यानी जो बाण है वो सातवीं शताब्दी में उत्पन्न इति ऐसा बताते हैं। ततः पूर्ववर्तित्वेन सुबंधु, उससे पूर्ववर्ती सुबंधु षष्ठ शत पूर्व भाग भाग भवत्वम युज्यते एव, यानी उससे पूर्व का बताया जाता है। ठीक है, ऐसा यहाँ पर बता रहे हैं, यानी कि तर्क दे रहे हैं। आगे भी तर्क देते हैं, देखिए एक तर्क और है, सुबंधुना वासवदत्तायाम श्लेष द्वार उद्योतकरम स्मर्यते, यानी सुबंधु के द्वारा वासवदत्ता में श्लेष द्वार, श्लेष के द्वारा उद्योतकरम, इस उद्योतकर को स्मरण किया जाता है। न्याय स्थिति ही न्याय स्थितिम एवोद्योतकर रसस्वरूपाम, यानी उद्योतकर रस स्वरूप को, और अस्य उद्योतकरस्य समय, उद्योतकर का समय षष्ठ शता षष्ठ उद्योतकर से समय, अस्य उद्योतकरस्य समयः षष्ठ सप्तम शताब्द्योरनन्तकाले, षष्ठ सप्तम शताब्द्योरन्तकाले मन्यते। छठवीं सातवीं शताब्दी के अंत काल में यहाँ पर अंतिम समय में माना जाता है, अंतिम काल में माना जाता है। ये भी ही निदर्शन ही सुबंधो हो समयाः षष्ठ शतकम मन्यते, इससे यहाँ सुबंधु का समय षष्ठ शतकम यानी छः ईस्वी माना जाता है। आचार्येण बलदेवानापि आचार्येण बलदेवाध्यायेनापि विविधैः प्रमाणैः सुबन्धोः समयः षष्ठशतक एव निश्चितः, यः सर्वतः युक्तः अस्ति। तो यहाँ पर आचार्य बलदेव उपाध्याय जो हैं, इनको विविध प्रमाणों के द्वारा सुबंधु का जो समय है वो षष्ठ शताब्दी एव निश्चितः किया गया है। यही सबसे ज़्यादा युक्त इनका माना जाता है प्रमाणिक तत्व। ठीक है, तो यही सबसे ज़्यादा युक्त बात मानी जाती है, यही बात सबसे सही मानी जाती है। अब देखो आगे कथानक के विषय में बता रहे हैं, कथानक में क्या है। अब देखो कथानक देख लो, इसमें शॉर्ट में, हालांकि हमने हिंदी में आपको बता ही दिया, जो हिंदी में बताया था उसी प्रकार यहाँ भी लिखा हुआ है। देखिए, सुबन्धोः वासवदत्तायाः सम्बन्धः प्राचीन भारतस्य आख्यायिकायाः वासवदत्तायाः उदयनस्य प्रणयकथायाः च सर्वदा भिन्नः अस्ति। कह रहे हैं कि सुबंधोः वासवदत्तायाः संबंधः, सुबंधु का वासवदत्ता का जो संबंध है वो प्राचीन भारत की आख्यायिका वासवदत्ता के उदयन और उदयन और प्रेम, उदयन से उदयन के प्रेम कथा से सर्वथा भिन्नः अस्ति, उससे सर्वथा भिन्न है। जो उदयन है ना, उसकी जो प्रेम कथा वाली एक जो नाटक है हमारा प्रेम कथा से संबंधित, उससे भिन्न मैटर है ये। तो सुबंधु का जो वासव, सुबंधु की जो वासवदत्ता है, इसका संबंध एक उधर वासवदत्ता और उदयन का जो प्रेम पूर्ण बात है, उदयन और वासवदत्ता की जो कहानी है उस, तो यहाँ पर आपको बताया कि सुबंधो हो वासवदत्ता की एक कहानी और एक है वासवदत्ता और उदयन की कहानी। इन दोनों के अंदर कहते हैं कि भिन्नता है, कोई समानता नहीं है। इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया है बच्चों, ठीक है, तब यहाँ लिखा हुआ है ये। आगे लिखते हैं, अस्याः संपूर्णं कथानकं कवेः मस्तिष्कस्य कल्पनास्ति। ये इसकी जो संपूर्ण कथानक है ना, ये कवि की मस्तिष्क की कल्पना है। हालांकि ये सारी चीज़ें काल्पनिक चीज़ें हैं, इसमें वास्तविकता कुछ भी नहीं है, कल्पना करके लिखा गया है सब कुछ। अब इसमें वही चीज़ है, लिखते हैं, राज्ञः चिंतामणे पुत्रस्य राजकुमारस्य कंदर्पकेतोः स्वप्ने एकाः परम सुंदरी कन्या आयाति। कहते हैं कि राजा चिंतामणि के पुत्र राजकुमार राजकुमार कंदर्प केतु के सपने में एक परम सुंदरी कन्या आती है। ठीक है, कौन आती है बच्चों? एक परम सुंदरी कन्या आती है। कहाँ आती है? सपने में। तस्याः अन्वेषणे कंदर्पकेतुः स्वमित्रेण मकरंदेन सह सहसा निर्गच्छति। वह उसके अन्वेषण के लिए, उसको ढूंढने के लिए, उसको प्राप्त करने के लिए कंदर्प केतु अपने मित्र, कंदर्प केतु जो है अपने मित्र मकरंद के साथ में निकल पड़ता है।
रात्रौ सह विंध्यावने तिष्ठति, रात्रि में वह विंध्यावन में ठहरता है। यत्र वृक्षे स्थित सारिका ज्ञायते, वहाँ पर वृक्ष में स्थित सारिका से ज्ञात होता है कि पाटलिपुत्र से राजकुमारी स्वप्ने कंदर्प केतु अपश्यत, कि पाटलिपुत्र की राजकुमारी कंदर्प केतु तो ज्ञात होता है कि पाटलिपुत्र की राजकुमारी के द्वारा सपने में कंदर्प केतु को देखा गया। ठीक है, तस्य कंदर्प केतो अन्वेषणे सारिका तमालिका च संलग्निस्ता, कहते हैं कि कंदर्प केतु को ढूँढने के लिए सारिका और तमालिका संलग्न हैं, वो उसको ढूंढ रही हैं। एवं विदयाः शुक दंपति द्वारा नायक नायिकयो मेलनम भवति। फिर आगे कहते हैं शुक दंपति के द्वारा, ठीक है, आगे जाकर के नायक और नायिका दोनों का मिलन होता है। कौन कौन? कंदर्प केतु और वासवदत्ता का मिलन होता है। आगे लिखते हैं उभयो हृदय परस्पर प्रा प्रगाढ़ानुरागः अस्ति, दोनों के हृदय में प्राग यानी बहुत ज़्यादा अनुराग प्रेम है। परंतु वासवदत्ता या पिता श्रृंगार शेखरा तस्या विवाहां केनचित विद्याधरेण सह कर्तुम इच्छति, लेकिन उस वासवदत्ता के जो पिता है ना श्रृंगार शेखर, वो उस वासवदत्ता का विवाह किसी अन्य विद्याधर नाम के व्यक्ति के साथ में करने के इच्छुक हैं, वो उससे करना चाहते हैं। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर आगे क्या होता है। जैसे जैसे हमने पहले हिंदी में आपको कहानी सुनाई थी वही मैटर यहाँ पर मिलेगा। फिर आगे लिखते हैं अस्मात् कारणात् वासवदत्तः कंदर्प केतुना से विंध्यावट्यां पलायनं करोति, इसलिए वह वासवदत्ता कंदर्प केतु के साथ में विंध्यावटी में पलायन कर जाती है। आगे तत्र कंदर्प केतुः बिना एकाकी रूपेण वने भ्रमणार्थं गच्छति सा, अब वह कंदर्प केतु के बिना ही अकेले ही वन में घूमने के लिए चले जाती है। ताम प्राप्त्यर्थम किरातानां समूह द्वे संघर्षं भवति, उस वासवदत्ता को प्राप्त करने के लिए दो किरात समूहों में संघर्ष होता है। वो उसको प्राप्त करना चाहते हैं कि नहीं हम लेंगे उसको, हम प्राप्त करेंगे। वासवदत्ता के को प्राप्त करने के लिए दोनों किरात समूह लड़ने लगते हैं। वासवदत्ता गुप्त रूपेण कस्यचित् ऋषि आश्रमे प्रविशति, यत्र सा ऋषि शापवशात् शिलारूपेण परिवर्तिता भवति। वासवदत्ता गुप्त रूप से किसी ऋषि के आश्रम में प्रवेश कर जाती है। वहाँ पर वह ऋषि के शाप के कारण शिला रूप में परिवर्तित हो जाती है। ऋषि को गुस्सा आ जाता है और श्राप दे देता है। अपरतः कंदर्पकेतु वासवदत्ता वियोगे आत्महत्यां कर्तुम् उद्यता भवति, परंतु आकाशवाण्यः सह विरमति। उसके दूसरी तरफ कंदर्प केतु वासवदत्ता के वियोग में आत्महत्या करने के लिए तैयार हो जाता है, परंतु आकाशवाणी से वह रुक जाता है।
अब अंततो गत्वा स वने तस्याः अन्वेषणं करोति। अंततो गत्वा यानी लास्ट में जाकर के वह वन में उसको ढूंढता है, खोजता है। यत्र कंदर्प केतु हो, यत्र कंदर्प केतु हो स्पर्श द्वारा सा मानुषी रूपम धारयति। जैसे ही उस कंदर्प केतु का वासवदत्ता जो शिला बन जाती है, पत्थर बन जाती है, उससे उसके पैर स्पर्श होते हैं, वैसे ही वो मनुष्य रूप में पुनः आ जाती है और मानुषी रूप धारण कर लेती है। अतः परम मकरंदः तत्र आगच्छति, उसके बाद में मकरंद भी वहाँ पर आ जाता है। सर्वे राजधान्यां निर्वत्य, सभी राजधानी को जाकर के सुखपूर्वकम जीवन यापनम कुर्वन्ति, उसके बाद में सुखपूर्वक जीवन यापन करते हैं। इस प्रकार से वासवदत्ता की जो कथा है वो पूरी हो जाती है बच्चों। बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छी प्रेमपूर्ण वाली कहानी और कथा जिसको हम कह सकते हैं, अच्छे से आपने सुनी और अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। तो चलिए आज के इस छोटे से वीडियो में इतना ही पर्याप्त है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लो यारो, और लाइक भी कर दिया करो, कमेंट भी एक, अरे एक लाइक भी कर दिया करो दोस्तों, कुछ लिखा भी करो, वीडियो के बारे में बताया भी करो, अपने दोस्तों को शेयर किया करो, और वीडियो कैसा लगता है ये ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय तु भारतम, जय तु।